आपके अपने डीजे सर कोचिंग क्लासेस पर मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसे कि अपनी वो बायो की कोशिका की एमसीक्यू स्टार्ट है, उसकी दो वीडियो अपलोड हो चुकी है और ये लास्ट वीडियो है और हमने हंड्रेड क्वेश्चन इसमें कवर किए और पूरे ही क्वेश्चन क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम में आए हुए हैं। इससे बाहर कुछ नहीं, बस ओनली सो super hundred, इनको ही आपको अच्छी तरह से देखना है और समझना है। ठीक है, तो हम क्लास को स्टार्ट करते हैं। पहला है, निम्नलिखित में से किस कोशिका निकाय का अपना अनुवांशिक पदार्थ होता है? क्या बोला गया कि निम्नलिखित में से किस कोशिका निकाय का अपना अनुवांशिक पदार्थ होता है, मतलब अपने अपना खुद का अनुवांशिक पदार्थ होता है। यह आपको ध्यान देना है। निम्नलिखित में से किस कोशिका निकाय का अपना खुद का क्या होता है, अनुवांशिक पदार्थ होता है। अनुवांशिक क्या होता है, अनुवांशिक पदार्थ होता है। ठीक है, तो पहला है माइटोकॉन्ड्रिया, दूसरा है राइबोसोम, तीसरा है गोल्जी कॉम्प्लेक्स और चौथा है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो मैंने आपको जो कोशिका की थ्योरिकल क्लास बताई थी उसमें बोला था कि अनुवांशिक जो पदार्थ होता है वो होता है डीएनए। वो क्या होता है, वो होता है डीएनए। और डीएनए कहाँ पाया जाता है, केंद्रक में। कहाँ पाया जाता है, केंद्रक में। कहाँ पाया जाता है, केंद्रक में। और डीएनए एक जगह और भी पाया जाता है, वो है आपकी माइक्रोकोंडिया, माइटोकॉन्ड्रिया, माइट्रो माइटोकॉन्ड्रिया। और ये एक जगह और रहता है, उसको बोला जाता है हरित लवक। कौन सा है, हरित लवक। तो इसका जो आंसर है वो है मेरे दोस्त माइटोकॉन्ड्रिया। पूरे ही क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं और आपके लिए बहुत ही क्या है, इससे बाहर कुछ नहीं। बस अगला प्रश्न देखते हैं और अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिका निकाय कोशिका में प्रोटीन, कोशिका में प्रोटीन के लिए, प्रोटीन के, प्रोटीन के लिए संश्लेषण का उत्तरदायी है। मतलब इनमें से कौन सा है जो प्रोटीन का संश्लेषण करता है, जो प्रोटीन का संश्लेषण करता है, प्रोटीन का संश्लेषण करता है। पहला ऑप्शन है आपका गोल्जी संरचना। पहला क्या है, गोल्जी संरचना है। दूसरा है वो है राइबोसोम है, राइबोसोम है। तीसरा है वो है लाइसोसोम है और चौथा है केंद्र। तो हमने देखा था कि प्रोटीन का जो संश्लेषण होता है, जो प्रोटीन का जो संश्लेषण करता है प्रोटीन का, वो करता है आपका राइबो, राइबोसोम। क्या है, राइबोसोम या राइबोसोम। इसको प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहते हैं। इसे प्रोटीन की प्रोटीन की क्या बोला जाता है? फैक्ट्री भी कहते हैं दोस्त। क्या कहते हैं? प्रोटीन किसको फैक्ट्री भी कहते हैं। प्रोटीन किसको फैक्ट्री भी कहा जाता है राइबोसोम को। आगे देखते हैं, ठीक है, अगले प्रश्न पर हम चलते हैं। अगला है ग्लूकोज का पायरो पायरोवेट में खंडन होता है। ग्लूकोज का पायरोवेट में खंडन होता है। पायरोवेट जो अम्ल होता है उस ग्लूकोज को उसमें क्या होता है? खंडन होता है। कहाँ होता है? इसमें पहला है गोल्जी काया, दूसरा है कोशिका द्रव और तीसरा है क्लोरोप्लास्ट और चौथा है प्रोटोप्लाज्म। तो ये कहां पर होता है? ये होता है कोशिका के द्रव में। ये क्वेश्चन आपको ध्यान में रखना है, एसएससी 2018 में आया है। ग्लूकोज का किसमें होता है? तो ग्लूकोज का पायरुवेट अम्ल में परिवर्तन होता है, तो वो होता है कोशिका द्रव में। अगला प्रश्न चलते हैं। एक एक प्रश्न बहुत ही शानदार और जबरदस्त है और आपके लिए बहुत ही क्या है, इंपॉर्टेंट है। आपके लिए क्या है, बहुत ही क्या है, इंपॉर्टेंट है। यह है किसने कोशिका सिद्धांत को और आगे बढ़ाया? किसने कोशिका सिद्धांत को आगे बढ़ाया? किसने कोशिका सिद्धांत को और आगे बढ़ाया तथा ये बताया कि सभी कोशिका पूर्ववर्ती कोशिका से बनी होती, जितनी भी नई कोशिका बनती है वो अपनी पहले वाली कोशिकाओं से बनी। इस आंसर को आपको कमेंट में बताना है। किसमें बताना है? आपको कमेंट में बताना है दोस्त। किसमें बताना है? आपको कमेंट में बताना है। मेरी जो थ्योरी की जो क्लास थी उसमें मैंने बताया। तो ये क्वेश्चन आपके लिए, ये क्वेश्चन किसके लिए? ये आपके लिए। अगले क्वेश्चन प्रश्न पे देखते हैं हम। एक कोशिकीय जीव कैसे प्रजनन करता है? जो एक एक कोश की जो जीव होता है वो कैसे प्रजनन करता है? कैसे प्रजनन करता है? कैसे प्रजनन करता है? मतलब जो एक कोश की जीव होता है वो प्रजनन कैसे करता है? प्रजनन। तो हम देखते हैं यहाँ पर जो प्रजनन होता है वो प्रजनन की परिभाषा क्या होगी? तो प्रजनन होगा अपने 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 समान अपने समान संतान की उत्पत्ति, उसको बोला जाता है प्रजनन करना। एक कोश की जीव कैसे प्रजनन करता है? कोशिका विभाजन द्वारा होता है, कोशिका प्रजनन द्वारा होता है, कोशिका संश्लेषण द्वारा होता है या विखंडन द्वारा होता है। तो एक कोश की जो जीव होते हैं उनका निर्माण एक ही कोशिका से होता है, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा कोशिका विभाजन। क्या होगा? तो ये होगा कोशिका विभाजन, ये होगा कोशिका विभाजन। अगले प्रश्न पे चलते हैं, बहुत ही शानदार। निम्नलिखित में से किसमें कोशिका भित्ति नहीं होती है? निम्नलिखित में से किसमें कोशिका भित्ति नहीं होती है? बहुत इंपॉर्टेंट, जबरदस्त है। कोशिका भित्ति नहीं होती है।
कोशिका भित्ति नहीं होती है। ये दे रखे हैं कि निम्नलिखित में से किसमें कोशिका भित्ति नहीं होती है? तो ये है मेरे दोस्त युगलिना है, पैरामीशियम है, ठीक है, माइक्रोप्लाज्मा। इसका जो आंसर होगा वो होगा माइक्रोप्लाज्मा। क्या होगा? माइक्रोप्लाज्मा। इसमें कोशिका भित्ति नहीं होती है, इसमें कोशिका भित्ति नहीं होती। अगला प्रश्न देखते हैं सातवां, निम्नलिखित में से किसको कोशिका का शक्ति गृह भी कहते हैं? निम्नलिखित में से किसे कोशिका का शक्ति गृह कहा जाता है? मैंने एक एक बात आपको बताया है, कोशिका की जो मेरी थ्योरिकल क्लास उसमें मैंने आपको बताया गया है, एक एक बात आपको नोट कराया गई, तो आप आंसर लगाओ इसके। शक्ति गृह, पावर हाउस, लवक है क्या, सूत्र कणिका है क्या, गोल्जी काया है या कोशिका भित्ति? तो इसका आंसर होगा सूत्र कणिका। देखो दोस्तों, जो तुम आ, जो माइट्रो जो माइटोकॉन्ड्रिया है इसको ही क्या बोला जाता है? इसको ही सूत्र कणिका कहते हैं दोस्त। क्या बोला जाता है? इसको ही सूत्र कणिका कहते हैं। इसको क्या बोला जाता है? इसको ही सूत्र कणिका कहते हैं। इसके दोस्त उपनाम बहुत इंपॉर्टेंट है जो पेपर में आते हैं। हमने देखा कि इस ये माइटोकॉन्ड्रिया से एक क्वेश्चन हर पेपर में आता है, बहुत इंपॉर्टेंट कोशिका का क्या है, अंग। और मैंने इन इनको डिटेल में भी पढ़ाया है आपके लिए। तो इसके जो उपनाम है दोस्त उनको देखते हैं, इसका उपनाम है वो क्या है, क्या है? तो क्या है, इसे कोशिका का इंजन भी कहते हैं। इसे कोशिका का क्या बोला जाता है? कोशिका का इंजन भी कहते हैं दोस्त। इसे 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 कोशिका का इसे कोशिका का शोषण अंग, इसे कोशिका का शोषण अंग भी कहते हैं। तीसरा इसका जो उपनाम है वो इंपॉर्टेंट है, इसे कोशिका का इसे कोशिका का ऊर्जा गृह या या शक्ति गृह भी कहते हैं, शक्ति गृह भी कहते हैं। तो ये आपको ध्यान में रखना है इसका आंसर। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, जबरदस्त। निम्नलिखित में से कौन सा वे कोशिका अंग है, वे कौन सा कोशिका अंग है जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में नहीं पाया जाता है, जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में नहीं पाया जाता है, प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में नहीं पाया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा अंग है जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में नहीं पाया जाता है, कौन सा अंग है? कोशिका, हमने बात की थी कोशिका दो तरह की होती है, ठीक है। तो हमने बात की थी जो कोशिका होती है वो दो प्रकार की होती है, एक होती है यूरेकेटिक, कौन सी होती है? एक होती है यूरेकेटिक कोशिका और एक होती है आपकी प्रोकैरियोटिक कोशिका।
तो इनमें कौन सा अंग नहीं पाया जाता है? तो इनमें सूत्र कणिका, मतलब सूत्र कणिका को ही क्या बोला जाता है? सूत्र कणिका को ही माइटोकॉन्ड्रिया कहते हैं दोस्त। क्या बोला जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया कहते हैं। अगला प्रश्न पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी एक यूरोकेटिक कोशिका नहीं है? मतलब निम्नलिखित में से कौन सी एक यूरोकेटिक कोशिका नहीं है? कौन सी है जो यूरोकेटिक कोशिका नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सी यूरोकेटिक कोशिका नहीं है? यूरोकेटिक की बोल रहा दोस्त, कौन सी यूरोकेटिक कोशिका नहीं? कवक है, पशु है और पौधे है, लेकिन कोई नहीं है जीवाणु। तो जीवाणु क्या नहीं है, इस पर आपको ध्यान है। जीवाणु कौन सी है? तो जीवाणु जो है वो प्रो प्रोक्रेटिक कोशिका। प्रोक्रेटिक क्या है? कोशिका है दोस्त, हमने अभी बात की। अगले प्रश्न देखते हैं। रसधानियां तरल से भरी हुई गुहिका होती है। तो रसधानियां होती है वो तरल से भरी हुई होती है। कौन सा तरल से भरी हुई होती है? कौन से तरल से भरी हुई होती है? तो स्टार्च से होती है क्या, प्रोटीन से होती है क्या, या बसा गोलिका से होती है, या कोशिका रस से होती है? तो हम बोलते हैं जो रसधानियां होती है कोशिका के अंदर जो रसधानियां होती है तो वो मेरे दोस्त किससे भरी होती है? तो वो भरी होती है कोशिका रस से। किससे भरी होती है? तो वो भरी होती है कोशिका रस। किससे? वे भरी होती है कोशिका रस। ये बात आपको ध्यान में रखना है। ये ये पादप कोशिकाओं में, पादप कोशिकाओं में रसधानी होती है, जो पादप कोशिकाओं में क्या होती है? बड़ी होती है। क्या होती है? बड़ी होती है। क्या होती है? बड़ी होती है। ये आपको ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न पे चलते हैं। नाभिक का क्या कार्य होता है? मतलब कोशिका के अंदर जो नाभिक है, इस कोशिका के अंदर क्या है? जो कोशिका का, कोशिका का नाभिक, कोशिका का क्या है? नाभिक। इस कोशिका के इसी नाभिक को आप क्या बोलोगे? इसे बोलते हैं कोशिका का केंद्रक। क्या बोला जाता है? इसे बोला जाता है कोशिका का केंद्रक, कोशिका का केंद्रक। क्या काम इसका, क्या कार्य? तो नाभिक का कार्य क्या होता, मतलब केंद्रक का कार्य क्या होता? पहला है, ये केवल कोशिका के विभाजन को नियंत्रित करता है, ये केवल कुछ विशिष्ट कार्यों को नियंत्रित करता है, ये कोशिका को सभी गतिविधियों को नियंत्रित करता है। मतलब हमारी, मतलब ये कोशिका होती उस पर जो कंप्लीट पूर्ण नियंत्रण होता है, मतलब संपूर्ण गतिविधि होती है, उन पर जो नियंत्रण रखता है उसे, इसका आंसर होगा ये। ये कोशिकाओं को सभी गतिविधियों का क्या करता है? नियंत्रण करता है दोस्त। क्या करता है? नियंत्रण करता है। तो तीसरा आंसर इसका बिल्कुल राइट होगा। अगला है, रॉबर्ट हुक ने सोलह ई में कोशिकाओं की खोज की। रॉबर्ट हुक ने सोलह में कोशिकाओं की खोज की। कोशिकाओं के अवलोकन के लिए प्रदर्शित के रूप में निम्न में से उसने किसका उपयोग किया? किसमें सबसे पहले उसने कोशिका देखी? फ्लोएम में देखी क्या? नहीं, ये गलत है। जाइलम में देखी क्या? नहीं, ये भी गलत है। गाल की कोशिकाओं में ये भी नहीं। किसमें देखी? कॉर्क के ऊतक में। किसमें देखी है? कॉर्क के ऊतक में देखी गई है। कॉर्क के ऊतक में देखी गई है। अगले चलते हैं इसका राइट। और रॉबर्ट हुक को ही कोशिका का जनक कहा जाता है। तो हमारे जो रॉबर्ट हुक भाई साहब है, रॉबर्ट जो हुक है, इनको क्या बोला जाता है? इनको ही कोशिका का जनक कहते हैं। इनको क्या बोला जाता है? इनको ही कोशिका का क्या कहते हैं? जनक। सेल ऑफ फादर भी इनको कहा जाता है। इनको मृत कोशिका, मृत कोशिका का जनक भी कहते हैं। मृत कोशिका का क्या बोला जाता है? जनक। ठीक है, तो ये बात की। आगे चलते हैं। जब किसी व्यक्ति को संक्रमित ज्वार, ज्वर हो जाता है, ज्वर हो जाता है, तब कौन सी रक्त कोशिका सर्वाधिक सक्रिय हो जाती है? ज्वर मतलब जब किसी व्यक्ति को फीवर आता है तो कौन सी जो कोशिका होती है वो सबसे तेज सक्रिय रहती है? सबसे तेज क्या रहती है? जीव द्रव नहीं, आरबीसी ये भी नहीं है, डब्ल्यूबीसी ये भी नहीं, तो कौन सी हो जाती है? डब्ल्यूबीसी। कौन सी हो जाती है? डब्ल्यू। हमने देखा रक्त जब हमने पढ़ा था उसमें रक्त का जो ठोस भाग होता है उसमें तीन तरह की सेल होती है। एक होती है आरबीसी, दूसरी होती है डब्ल्यूबीसी, ये तो होती है रोग प्रतिरोध क्षमता को बढ़ाती है, और तीसरी होती है आपकी प्लेटलेट्स। क्या होती है? तो हमारी रोग प्रतिरोध जो क्षमता निर्धारित करती है वो कौन सी है? डब्ल्यूबीसी है। अगला प्रश्न पर आते हैं, उपकला ऊतक की कोशिकाओं में अंत कोशिकीय स्थान नहीं होता है। क्या बोला है? आराम से देखना आपको। उपकला ऊतक की कोशिकाओं में अंत कोशिकीय स्थान नहीं होता, मतलब इनमें स्थान नहीं होता है, क्योंकि ये छिल्ले की ओर प्रवृत्त होते हैं। नहीं, ये गलत है। वे जल हानि की रोकथाम करते हैं, ये भी क्या है? गलत है। उनका कार्य सुरक्षात्मक होता है, इनका जो कार्य होता है वो कैसा होता है? सुरक्षात्मक होता है। ये आंसर सही है। उनका कार्य उत्सर्जित होता है, ये भी क्या है? गलत है। ये भी क्या है? गलत। बहुत स्टैंडर्ड और टॉप लेवल के क्वेश्चन है दोस्त। आप ये मैंने यहाँ के कोशिका के हंड्रेड क्वेश्चन कराए हैं, बिल्कुल इंपॉर्टेंट, इनको पढ़ जाओ और कुछ नहीं, कैसे भी एग्जाम में दे लो आप, सब टाइप के इसमें क्या है प्रश्न है, और इसकी थ्योरिकल क्लास भी है साथ में। चलते अगले देखते हैं, अगला प्रश्न पर जाते हैं हम। अगला है रक्त का कौन सा अवयव ऑक्सीजन का परिवहन करता, मतलब रक्त का कौन सा अवयव होता है जो रक्त का परिवहन करता हमारे शरीर के अंदर? क्या है? जीव द्रव नहीं है, डब्ल्यूबीसी नहीं है, प्लेटलेट नहीं है, कौन करता है? आरबीसी। कौन करता है? आरबीसी।
कौन करता है? आरबीसी। ये रक्त का कौन सा अवयव है जो ऑक्सीजन का परिवहन करता है? वो आरबीसी। कैसे दोस्त देखते हैं, आरबीसी में, आरबीसी में एक प्रोटीन पाई जाती है और उस प्रोटीन को बोला जाता है हीमोग्लोबिन। क्या बोला जाता है? हीमोग्लोबिन। ये हीमोग्लोबिन होता है, ये ही, यही किससे क्रिया करता है? ये ऑक्सीजन और CO2 से क्रिया करता है। ठीक है, तो ऑक्सीजन को क्या है, ऑक्सीजन को ये बॉडी के अंदर परिवहन करता है और CO2 को बाहर निकालता। तो आपको ये ध्यान रखना है कि रक्त का कौन सी अवयव ऑक्सीजन का परिवहन करता। अगले प्रश्न पे चलते हैं, मजेदार क्वेश्चन है सब। कोशिका का आकार मापा जाता, मतलब जो कोशिका का आकार होता है वो किस इकाई में मापा जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट है, मध्य प्रदेश पुलिस आरक्षण 2017 में पूछा गया है। कोशिका का आकार मिलीमीटर में नहीं दोस्त, ये गलत है, मीटर में भी नहीं नापा जाता है, सेंटीमीटर में भी नहीं। जब हम कोशिका को हमारी आंखों से नहीं देख सकते हैं, माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं, तो कोशिका की जो इकाई है वह है माइक्रोन। कौन सी है दोस्त? वो है माइक्रोन। तो इसका आंसर क्या होगा? चौथा सही। आगे देखते हैं, पद अर्ध पारगम्य इसके लिए उपयोग किया जाता है। ये वाला जो शब्द है वो किसके लिए प्रयोग में लिया जाता है? ये वाला, ये वाला। तो क्या है? कोशिका भित्ति, कोशिका झिल्ली, माइटोकॉन्ड्रिया या लाइसोसोम। तो हमने पढ़ा है थ्योरिकल क्लास में कोशिका झिल्ली। तो ये हमारी कोशिका की जो सबसे बाहरी जो परत होती है उसे बोला जाता है कोशिका झिल्ली। क्या बोला जाता है? कोशिका झिल्ली। इसको हमने डिटेल में भी पढ़ा है। इसकी हम बात करते हैं, इसके उप जो उपनाम है इनको वे बहुत इंपॉर्टेंट, वो क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट। इसको, इसको मेम्ब्रेन झिल्ली भी कहते हैं, मेम्ब्रेन झिल्ली भी कहते हैं। इसको प्लाज्मा झिल्ली, इसको प्लाज्मा झिल्ली भी कहते हैं दोस्त। इसको वर्ण झिल्ली भी कह-, कहते हैं, वर्णात्मक झिल्ली भी कहते हैं। इसको दोस्त चायन झिल्ली भी कहते हैं, ठीक है। इसको दोस्त दोहरी झिल्ली भी कहते हैं, दोहरी झिल्ली भी कहते हैं, ठीक है। इसको दोस्त अर्ध पारगम्य झिल्ली भी कहा जाता है। ये क्या है, सब में झिल्ली जोड़ दो आप तो आपके ये कोशिका के जो अन्य नाम है वो कंप्लीट हो जाएंगे। तो ये बेटा ये कोशिका झिल्ली। आगे देखते हैं, बहुत ही शानदार। कोशिका के भीतर छोटी संरचना जो एक साथ कार्य करती है, कहलाती है। कोशिका के भीतर छोटी संरचना है, एक छोटी क्या है संरचना है जो एक साथ कार्य करती है, जो एक साथ कार्य करती है वो नाभिक है क्या? नहीं। समावेश नहीं, साइटोप्लाज्म नहीं, क्या है? कोशिका के अंग। कोशिका के भीतर छोटी संरचना क्या होती है उनको बोला जाता है कोशिका के अंग। कोशिका के क्या है दोस्त? अंग। कोशिका का क्या है? अंग।
आगे देखते हैं और अगले प्रश्न पर हम चलते हैं। अगला है, ये मध्य प्रदेश पुलिस 2017 आरक्षक में आया था, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्त। पैकेट निम्न निम्न विनाशकात्मक एंजाइम उपस्थित होते हैं। क्या है? पैकेट जिनमें विनाशकात्मक, जो विनाश कर सकते हैं, वो एंजाइम उपस्थित होते हैं। वो एंजाइम क्या होते हैं दोस्त? उपस्थित होते हैं, एंजाइम उपस्थित होते हैं। तो हमने देखते हैं कि कोशिका के अंदर जो एंजाइमों का संश्लेषण करता है वो आपका क्या है? वो आपका तारक काया। नहीं दोस्त, इस तारक काया को ही क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है सेंट्रोसोम। क्या बोला जाता है? सेंट्रोसोम। इसके बाद ये लायन काया है, इसको बोला जाता है लाइसोसोम। क्या बोला जाता है दोस्त? इसको बोला जाता है लाइसोसोम। ठीक है, तो हमारा जो आंसर है वो यही है लायन का। तो मेरे दोस्त इधर देखते हैं तो लाइसोसोम है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसको क्या है, इसको कोशिका का, इसको याद रखना, इसको कोशिका का परमाणु बम भी कहते हैं। इसे कोशिका का क्या बोलते हैं? परमाणु बम भी कहते हैं, विनाशक है ये। ठीक है, इसको हम, इसको हम सफाई कर्मचारी भी कहते हैं। कोशिका का क्या बोला जाता है? सफाई कर्मचारी भी कहते हैं। ये क्या करता है? ये मेरे दोस्त, ये क्या करता है? तो ये, ये एंजाइमों का संश्लेषण करता है। क्या करता है? ये एंजाइमों का संश्लेषण करता है। तो ये भी बहुत एक इंपॉर्टेंट अंग है कोशिका के अंदर। इसको भी आपको, ये बातें भी आपको क्या करनी है, ध्यान रखनी। अगले प्रश्न पर हम चलते हैं। अगला है, मानव देह में वे कोशिका जो अ-, अमीबा के आकार की होती है। मानव देह में वे कौन सी कोशिका होती है जिनका जो आकार होता है वो अमीबा के आकार की होती है? अमीबा के आकार की होती है दोस्त, अमीबा के आकार की होती है। ऐसी कौन सी कोशिका होती है जिनका जो आकार होता है वो अमीबा जैसा होता है? हाँ, तो मानव देह में ऐसी कौन सी कोशिका होती है जिनका जो आकार होता है वो अमीबा जैसा होता है? आपके लिए सुपर सो क्वेश्चन है ये कोशिका का, इससे बाहर कुछ नहीं, बस इंपॉर्टेंट है ये। मध्य प्रदेश पुलिस आरक्षण 2017 में ये क्वेश्चन पूछा गया था, ये देखो। तो इनका जो इसका आकार नहीं होता है, ठीक है, लाल रक्त इनका भी नहीं होता दोस्त, इनका भी नहीं होता, तो आंसर क्या होगा? डब्ल्यूबीसी। ये जो डब्ल्यूबीसी जो रक्त की कोशिका, किसकी कोशिका है? ये रक्त ही है। इनका जो आकार होता है मेरे दोस्त, इनका जो आकार होता है वो अमीबा जैसा होता है। कैसा होता है? अमीबा जैसा होता है।
और इन कोशिकाओं में केंद्रक पाया जाता है दोस्त। क्या पाया जाता है? केंद्रक पाया जाता है। इनमें मेरे दोस्त हीमोग्लोबिन नहीं होता है। इन कोशिकाओं में हीमोग्लोबिन नहीं पाया जाता, हीमोग्लोबिन नहीं पाया जाता। तो आपको ये तीन बात इसमें ध्यान रखना बहुत ही क्या है, इंपॉर्टेंट। आगे चलते हैं आपको, चलो लुकोसाइट को सेवित रक्त कणिका कहा जाता है। क्यों? लुकोसाइट होती है, लुकोसाइट को क्या बोला जाता है दोस्त? सेवित रक्त कणिका कहा जाता है। ये भी क्या है, मध्य प्रदेश पुलिस आरक्षण 2017 में जो मध्य प्रदेश का जो आरक्षक का जो पेपर होता है वो ऑनलाइन होता है, उसमें बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पूरे ही क्वेश्चन, कोई भी एग्जाम हो, सबके क्वेश्चन इसमें मैंने कवर किए। ये सौ हंड्रेड है, इसमें ही कोशिका का क्या है, खत्म। ल्यूकोसाइट को सेवित रक्त कणिका कहा जाता है। कोई विशिष्ट कारण नहीं है, कोई विशिष्ट कारण नहीं है, कुछ तो कारण होगा दोस्त, ये तो गलत है। वे रोगों से लड़ती है, वे दूध के बूंद जैसी दिखाई देती, ये रंगहीन होती। कैसी होती दोस्त? ये रंगहीन होती है, तो ये कैसी होती है? ये भी रंगहीन होती है, इसलिए इनको ल्यूकोसाइटस को डब्ल्यूबीसी भी में रखा गया। अगला देखते हैं, निम्न में से कौन सा एक धरण निर्जीव मुक्त रूप से, मुक्त रूप से क्या है? निम्न में से कौन सा एक धरण निर्जीव मुक्त रूप से प्रारंभ तथा मुख्य रूप से सेल्यूलोज से बनी होता है? सेल्यूलोज से क्या है, बना होता है। तो टोनोप्लास्ट ये आंसर आपका नहीं है, ठीक है। ये भी क्वेश्चन पूछा गया मध्य प्रदेश पुलिस आरक्षक 2017 में। नाव की झिल्ली दोस्त ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, तो क्या है? कोशिका भित्ति जो जो बनी होती है वो सेलुलोज से ही बनी होती है दोस्त, सेलुलोज से ही क्या है, बनी होती है दोस्त, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न पे चलते हैं। उस तरल का नाम बताइए जिसमें रक्त कोशिका तैरती है। मतलब उस तरल का नाम बताइए जिसमें रक्त कोशिका तैरती है। इसका आंसर आपको देना, इसका आंसर है आपको कमेंट में बताना। आप, आपकी तैयारी कैसी चल रही है, आप कितना ध्यान दे रहे हैं, इसके लिए मैं ये क्वेश्चन अभी मैंने एक और पिछला छोड़ा था, एक ये क्वेश्चन मैं आपको के लिए दे रहा हूँ। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला है तंत्रिका कोशिका निम की कोशिका होती, मतलब जो तंत्रिका जो कोशिका होती है वो निम की कोशिका होती है। ये भी क्या है, मध्य प्रदेश पुलिस आरक्षक 2017 में पूछा गया। तो ये तंत्रिका होती है, तंत्रिका जो कोशिका होती है वो क्या होती है, तंत्रिका होती है, कंठ की नहीं, वृक्क की नहीं, यकृत की नहीं। अगला क्वेश्चन पर आते हैं, सिंपल है।
निम्न में से क्या अनियमित या षष्ठकोणीय होता है? निम्न में से क्या अनियमित, मतलब जो कोई नियमित ना हो, अनियमित या षष्ठकोणीय होता है, षष्ठकोणीय होता है। तो ये तंत्रिका कोशिका नहीं होती है, ये वाला ऊतक भी नहीं होता है, ये वाली कोशिका भी नहीं होती है, तो क्या होगा? सल की उपकला ऊतक होगा। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, बहुत ही मजेदार और बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है इसमें, जो आपकी तैयारी को और भी आगे बढ़ाएंगे। अगले क्वेश्चन देखो, ये भी मध्य प्रदेश पुलिस आरक्षक 2017 में क्वेश्चन पूछे गए। देखो कोशिका टॉपिक को 2017 में पुलिस ने अपना केंद्र बिंदु, उसमें से अच्छे अच्छे लेवल के क्वेश्चन पूछे गए थे। जो मैं बोल रहा हूँ कि आज जो पेपर हो रहे हैं वो ऑनलाइन हो रहे हैं और ऑनलाइन पेपर में एक टॉपिक उठाया जाता है और उसके सब पहलू पर बात की जाती है, तो आपको विशेष ध्यान से पढ़ना होगा। आप मेरे साथ जुड़िए, आपको एक एक बात आपको मैं बताऊंगा, क्वेश्चन कैसे बनते हैं, कैसे है, क्या है, सब। चलते इस क्वेश्चन को देखते हैं। कोशवाह चार प्रकार की कोशिका से बना है, ये चार प्रकार की कोशिका से बना है। तो इनका नाम भी दे रखा दोस्त, चलानी नाली, पुष्पवाह तंतु है, पुष्पवाह वृत्तक है, और चौथा कौन सा है? तो ये वाला नहीं है दोस्त, ये भी नहीं है, ये भी नहीं, तो इसका आंसर क्या होगा? सेचर कोशिका। अगले बात है बहुत इंपॉर्टेंट, देखो यहाँ पर 2017 एमपी पुलिस आरक्षक में पूछा गया। अगले प्रश्न पर जाते हैं। चमकदार रोशनी के प्रति, चमकदार रोशनी के प्रति संवेदनशील आंखों की प्रकाशग्राही कोशिका होती है। चमकदार रोशनी के प्रति क्या है? संवेदनशील आंखों की प्रकाशग्राही कोशिका, जो प्रकाश को ग्रही करती है वो कोशिका होती है। शंकु है क्या, परितारिका है क्या, पुतली है क्या, या शलाका? तो कौन सी कोशिका होगी? वो होगी आपकी शंकु कोशिका। अगले देखते हैं, जब चार जनक कोशिका, क्या है दोस्त, जब चार जनक कोशिका एक बार विवाहित होती है तो कितनी संतान वाली कोशिका उत्पन्न होगी? जब चार जनक कोशिका विवाहित होती है तो कितनी कोशिका बनती? डायरेक्ट क्वेश्चन है। सोलह बनती है क्या, चार है, दो है या आठ? ये क्वेश्चन आपको लगाना है। जब चार जनक कोशिका एक बार विवाहित होती है, चार, तो एक की दो बनती है, तो दोस्त यहां पर जो आंसर होगा वो आपका आठ होगा। अगले क्वेश्चन पर जाते हैं। उपकला ऊतक की कोशिकाओं में अंतः कोशिका स्थान नहीं होता। ये क्वेश्चन अभी निकल के गया है, फिर इसको दोबारा पूछा गया। देखो मध्य प्रदेश पुलिस आरक्षक 2017 में।
ये छिलने के लिए प्रवृत्त होती है नहीं, सुरक्षा करती है दोस्त। वे जल की हानि को रोकथा रोकथाम करते हैं नहीं, इनका सुरक्षात्मक कार्य होता है, ये बिल्कुल राइट है, ये भी क्या है गलत। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, मजेदार क्वेश्चन है। मानव अंग की सबसे बड़ी कोशिका की पहचान करें। मतलब मानव अंग की जो सबसे बड़ी जो कोशिका होती है, सबसे बड़ी जो कोशिका होती है उसकी आपको पहचान करनी है, सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है, सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है। यकृत कोशिका की है क्या, आरबीसी की है क्या, तंत्रिका कोशिका की होती है या फिर अंड कोशिका की होती है, ये आपको देखना है इसमें से कौन सा है। मानव अंग की सबसे बड़ी कोशिका की पहचान कीजिए, सबसे बड़ी कोशिका की पहचान कीजिए। तो सबसे बड़ी जो कोशिका होती है वो होती है चौथा वाला, इसका ऑप्शन क्या है, बिल्कुल राइट है दोस्त, अंडकोश। अगले क्वेश्चन पर जाते हैं। एक प्रोक्रेटिक है, एक प्रोक्रेटिक है, सबसे प्राचीन बहुकोशिकीय जीव है क्या, सबसे प्राचीन बहुकोशिकीय जीव है क्या, एक कड़क फल है क्या, एक जीव जिसकी कोशिकाओं में झिल्ली रहित केंद्रक पाया जाता है, या बहुकोशिकीय जीव है क्या। इस क्वेश्चन का आंसर भी आपको कमेंट में बताना है, ठीक है। इसके, इसके बारे में मैंने आपको बताया गया है पूरी एक एक बात। तो ये एक सादा सिंपल क्या है प्रश्न है जो मध्य प्रदेश ऐसा है 2016 में, 2017 में दोस्त पूछा गया है, यहाँ 17 है, ठीक है। तो इसका आंसर भी आपको देना चाहिए। तो सिंपल और साधारण प्रश्न है जो मैंने आपके लिए छोड़े। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। कोशिका विभाजन की वे कौन सी अवस्था है जिसके परिवर्तन प्रोपोस, प्रोपेस के विपरीत है। मतलब ये भी एक कोशिका क्या होती है, अवस्था होती है, इसके विपरीत है, इसके क्या है विपरीत। मध्य प्रदेश एसआई 2017 में ये क्वेश्चन पूछा गया, ये क्वेश्चन पूछा गया कौन सा है, इंटरफेस है क्या, मेटाफेस है क्या, टेलोफेस है क्या, या फिर एनाफेस है। इसका जो आंसर है दोस्त वह है टेलोफेस। ये क्या है, इसके विपरीत, इसके क्या है, इसमें जो कोई परिवर्तन होता है इसके विपरीत है, इसके क्या है ये विपरीत है, कौन सा है, टेलोफेस। आपकी कोशिका की एक मैराथन क्लास और होगी, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से होगी, लेकिन कब होगी, जब आप कमेंट में मुझसे बोलोगे सर एक मैराथन क्लास और हो शानदार, तो मैं आपके लिए हंड्रेड परसेंट लेकर आऊँ। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं।
नई रक्त कोशिका में बनती है, नई रक्त जो कोशिका होती है वो कहाँ पर बनती है? नई रक्त जो कोशिका होती है वो कहाँ पर बनती है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और देखो मध्य प्रदेश आई पूरे ही क्वेश्चन आने वाले और अगले वाले एग्जाम में भी आएंगे, हर एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे। मैंने पूरे बेसिक बहुत शानदार क्वेश्चन आपके लिए रखे हुए। फिर नई रक्त कोशिका का निर्माण ये इसमें होता है दोस्त, इसमें नहीं होता है, ध्यान रखना, भ्रूणावस्था में होता है, फेफड़ों में नहीं होता है, ये होता है, ये होता है मज्जा। इसको ही, इसको ही बोन मेरू भी कहा जाता है, इसको ही बोन मे, मेरू भी कहा जाता है दोस्त। अस्थि मज्जा क्या बोला जाता है इसको? अस्थि मज्जा भी कहते हैं। तो क्या बोला जाता है इसको? अस्थि मज्जा भी कहा जाता है दोस्त। इसमें नई रक्त कोशिका का निर्माण होता है। अगला प्रश्न पे चलते हैं। कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के खिलाफ लिकाप कोशिका की हालचाल को कहा जाता है, कोशिका के हालचाल को कहा जाता है। सक्रिय परिवहन है क्या, प्रसार है क्या, विपरीत परासरण है क्या, या परासरण? ये एनटीपीसी 2000 में क्वेश्चन पूछा गया। क्या है पूछा गया? ये क्या है, ये क्या है? सक्रिय परिवहन है क्या, प्रसार है क्या, विपरीत परासरण है क्या, या परासरण है? ये क्या है? ये एक सक्रिय, ये क्या है? एक ये सक्रिय परिवहन है। जितने भी आपको जो लगता है उनको आपकी नोटबुक में आप लिख सकते हो, रिवीजन टाइम पर अच्छा देगा। आप इस वीडियो को एक बार नहीं तीन बार देख सकते हो। इससे क्या कि आपको ये क्वेश्चन याद हो जाएंगे हमेशा के लिए। चलते हैं, परसों क्वेश्चन है, ज्यादा भी नहीं है आपके लिए। निम्नलिखित में से कौन सा स्टेम सेल का एक प्रकार नहीं है? निम्नलिखित में से स्टेम सेल का एक प्रकार नहीं है। तो हम देखते हैं, नाभि रज्जु ये भी क्या है? सेल है। भ्रूणी मूली ये भी है, भ्रूण है, लेकिन ये फैट ये तो वसा है, ये तो क्या है दोस्त? ये वसा है, तो यही नहीं आंसर। ये क्या है? तो हम चार ऑप्शन को ध्यान से देखते हैं, समझते हैं, तो हमको आंसर, हम आंसर पर हम जल्दी पहुंच पाते हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। प्रतिपिंड उत्पन्न होते हैं, जो प्रतिपिंड होते हैं वो कहां पर उत्पन्न होते हैं? टी कोशिकाओं द्वारा, प्लाज्मा कोशिकाओं द्वारा, माइक्रोफेज द्वारा या प्रतिजन प्रसूति कोशिकाओं द्वारा प्रतिपिंड उत्पन्न होते हैं। मतलब प्रतिपिंड कहां पर उत्पन्न होते हैं? यहां पर देखो एनटीपीसी 2016 में क्वेश्चन पूछा गया। बहुत पूरे ही क्वेश्चन ऐसे हैं जो एग्जाम में किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए हैं। प्रतिपिंड उत्पन्न होते हैं टी कोशिकाओं द्वारा, तो दोस्त इसका जो आंसर है वो क्या है? टी कोशिकाओं द्वारा प्रतिपिंड उत्पन्न किए जाते हैं। अगले प्रश्न पर जाते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सी कोशिका महिलाओं में यौवन अवस्था मतलब ये पहले के पाई जाती, इस अवस्था के पहले पाई जाती, इसमें कौन सी कोशिका होती है? प्राथमिक अंडक है क्या, ध्रुवीय अंडक है क्या, द्वितीयक अंडक है या प्रंडाणु? जो महिला है उनमें यौवन अवस्था से पहले कौन सी कोशिका पाई जाती है, कौन सी कोशिका पाई जाती है? तो कौन सा होगा दोस्त? तो यौवन से पहले प्राथमिक स्तर का ही पाया जाता है। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, किस प्रकार की सेलों में, मतलब किस प्रकार की सेलों में, सेलों में स्वर्ण और व तांबे जैसी धातु की प्रचुरता पाई जाती है। ये दोस्त हमारा कोशिका नहीं, ये क्या है? ये सेल है। ये क्या है? सेल है। भूगोल का प्रश्न है, किस प्रकार की सेलों में स्वर्ण व तांबे जैसी धातु की प्रचुरता पाई जाती है? प्राचीन रूपांतरित है क्या? छत्तीसगढ़ स्टाफ नर्स में 2018 में आने वाला क्वेश्चन है। प्राचीन अवसादी है क्या? प्राचीन अग्नेय है या नव रूपांतरित? नव रूपांतरित। तो क्या है, हम देखते हैं जो सेल होते हैं स्वर्ण और जो तांबे की जो धातु पाई जाती है दोस्त, वो कहाँ पर पाई जाती है? जो प्राचीन अवसादी। अब दे, आगे देखते हैं दोस्त, बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है। निम्न में से कौन सा कोशिका अंग शोषण में भाग लेता है? शोषण में क्या हम देखते हैं कि ज्यादातर जो क्वेश्चन है कोशिका का जो अंग है एक कौन सा है? माइटोकॉन्ड्रिया से बहुत क्वेश्चन पूछे गए और लाइसोसोम से भी आपको क्वेश्चन देखने को मिले। तो दोनों अंग जिसमें माइटोकॉन्ड्रिया तो बहुत इंपॉर्टेंट है, I am P है ये। ये कौन सा है? ये एक देखो मैंने इसने भी उपनाम लिखा है, वो बहुत इंपॉर्टेंट अन्य नाम है, तो ये क्या है? ये आपका माइटोकॉन्ड्रिया है दोस्त। तो आप क्वेश्चन का लेवल देखो किस तरह, सुपर सौ क्वेश्चन में आप आपके लिए मिलेगा। सुपर सौ क्वेश्चन, बस आपकी कोशिका फिनिश है, इससे बाहर कुछ नहीं है। कैसा भी पेपर आए आपको क्वेश्चन इससे बाहर नहीं जाएगा। आगे देखते हैं, पॉलीसोम किसका बना होता है? मतलब ये बोल रहा है कि यहाँ पर जो पॉलीसोम होता है वो किसका बना होता है दोस्त? पॉलीसोम किसका बना होता है? पॉलीसोम किसका बना होता है? इस क्वेश्चन का भी आंसर आपको देना है। यहाँ पर जो मेरी थ्योरी की क्लास थी पॉलीसोम के बारे में, उसके बेस के ऊपर ही क्या है ये क्वेश्चन। तो आपके लिए तीन क्वेश्चन क्या है ये होमवर्क है। अगला देखते हैं, मध्य पटलिका मुख्य रूप से बनी होती है, मुख्य रूप से मध्य मध्य पटलिका मुख्य रूप से बनी होती है। किसकी बनी होती है? मध्य पटलिका बनी होती है। हेमिसेलुलोज द्वारा, म्यू म्यूरेमिक अम्ल द्वारा, कैल्शियम पेक्टेट द्वारा या गोल्जी। तो बेटा ये किसकी बनी होती है? कैल्शियम। बहुत शानदार जबरदस्त क्वेश्चन देखो। अगला देखते हैं, मास्टर कोशिका पाई जाती, मतलब मास्टर कोशिका पाई जाती है किसमें? मास्टर कोशिका पाई जाती। जबरदस्त क्वेश्चन है, एक से लेवल एक। मास्टर कोशिका पाई जाती संयोजी ऊतक में, पेशी ऊतक में, तंत्रिका ऊतक में या रुधिर ऊतक में। तो जो मास्टर कोशिका होती है वो मेरे दोस्त संयोजी ऊतक में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन पर आ जाते हैं, कोशिका में कौन सा कोशिका अंग वायवीय शोषण द्वारा ऊर्जा के उत्पादन से संबंधित है? देखो यहाँ पर आ गया ये कोशिका अंग है और ये क्या कर रहा है? शोषण। तो मेरे दोस्त इसका जो आंसर होगा वो माइटोकॉन्ड्रिया का। मैंने बताया था इसको, इसको कोशिका का इंजन भी कहते हैं। क्या बोला जाता है? इंजन भी कहा जाता है, ठीक है। इसे दोस्त क्या बोला जाता है? इसे कोशिका का शोषण अंग भी कहते हैं। क्या कहा जाता है? शोषण अंग भी कहते हैं। इसी को मेरे दोस्त कोशिका का, कोशिका का ऊर्जा, ऊर्जा गृह व इसे कोशिका का, इसे कोशिका का शक्ति गृह भी कहा जाता है। तो आपको सब इसमें मैंने कवर करा दिया, कुछ नहीं इससे बाहर, बस यहां से ही क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में बस। आगे देखते हैं, अगला जो प्रश्न है दोस्त वो है, कौन सा कोशिका अंगक एक कोशिका में विष तथा दवा को निराविष्करण करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? जो बहुत इंपॉर्टेंट है, मध्य प्रदेश पुलिस आरक्षक में 2017 में पूछा गया। तो दवा और विषीकरण को, तो चिकनी उपकरण है क्या, रिक्तिका है क्या? इसका जो आंसर है दोस्त वो क्या है? चिकनी अंधा प्रद्रव्य जालिका है, जो आप दवा ये विषकरण को क्या है भूमिका निभाता है। अगला क्वेश्चन पर आ जाते हैं, वृश्चिका में पाए जाते हैं, वृश्चिका में पाए जाते हैं तंत्रिका ऊतक है क्या, संयोजित ऊतक है क्या, या पेशी ऊतक है? बहुत इंपॉर्टेंट। तो ये क्वेश्चन मैं आपके लिए होमवर्क में दे रहा हूं, आपको ये चार क्वेश्चन मिल चुके हैं। आगे देखते हैं, तो आपके चार क्वेश्चन, तो चार एमसीक्यू है। कितने दोस्त? ये चार एमसीक्यू है, चार प्रश्न जो आपको कमेंट में इनके आंसर देना है। और आपको अगर सेल के या कोशिका के और भी इम्पोर्टेंट एमसीक्यू।
चाहिए तो आप कमेंट में बता सकते हो, और भी एमसीक्यू, लेकिन ये सुपर सौ क्वेश्चन है जो मेरे साइड से आपको के लिए, तो आपको बिल्कुल जिंदा तरीके से एमसीक्यू, हर टॉपिक के एमसीक्यू होंगे। अब हमारे जो एमसीक्यू होंगे वो होंगे सुपर सौ, जो सुपर सौ होंगे वो होंगे हमारे रक्त के, ब्लड के होंगे, उसमें भी मैं कितना है सौ एमसीक्यू आपको लेके आऊँ, बिल्कुल शानदार तरीके से जो क्वेश्चन पूछे। ये हमारा ये ऐप है DJ sir coaching classes Kota, इस नाम से ऐप है, तो आप प्ले स्टोर पर जा सकते हो और ये ऐप आप यहाँ पर प्ले स्टोर पर आपको ऐसा एक आइकॉन दिखाई देगा ऐसा, इस पर जाकर आप इस पर क्लिक कर सकते हो। इस पर सभी सब्जेक्ट के आपको प्रैक्टिस सेट मिलेंगे, टॉपिक वाइज भी मिलेंगे, ठीक है, और कंबाइंड भी मिलेंगे, और हर प्रकार की जो कोर्स है, जो वैकेंसी आती है वो कोर्स भी आप वहां से परचेज कर सकते हो। तो आप प्ले स्टोर पर जाकर इस ऐप को डाउनलोड करो, वहां पर आपको जो आइकॉन दिखाई देगा तुरंत इसको डाउनलोड कर सकते हो। तो मैं आपसे अलविदा लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत।